अक्सर कुछ लोगों की एड़ियाँ सर्दियाँ आते ही फट जाती हैं। वैसे तो ये बहुत साधारण सी समस्या है, लेकिन इसे लगातार इग्नोर करने से ये आपकी मुश्किलें भी बढ़ा सकती है। आइए आज हम इन्हीं फटी एड़ियों के लिए लेकर आए हैं आपको एक ऐसा अचूक नुस्खा कि जिसको आप अपनी फटी एड़ियों पे लगाएँगे तो ये ठीक हो हाय एवरीवन, मैं हूँ तनुजा शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल crazy4food। सर्दियाँ शुरू होते ही अक्सर कई लोग एड़ियाँ फटने की शिकायत करने लगते हैं। फटी एड़ियाँ कई बार शर्मिंदगी की वजह बन जाती हैं। अगर आप भी एड़ियाँ फटने की वजह से अपने मनपसंद फुटवियर नहीं पहन पाते हैं तो टेंशन छोड़ दें। और आज मैं आपको लेके आई हूँ एक ऐसा घरेलू नुस्खा जिसकी सहायता से आप अपनी एड़ियों को एकदम गुलाबी और मुलायम कर सकते हैं। नमी की कमी होने के कारण बिना जूता चप्पल के चलने की वजह से कम पानी पीना, पैरों को गर्म पानी में अधिक समय तक रखने के कारण सर्दियों में गर्म पानी का अधिक इस्तेमाल करना, शरीर में प्रोटीन की कमी, इन सब चीज़ों से हमारी एड़ियाँ फट जाती हैं, जिनको हम ये घरेलू नुस्खा अपनाकर ठीक कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ जो मैं आपको घरेलू नुस्खा बताऊंगी आप ध्यान से देखिएगा, इतना ही नाप के डालिएगा। यहाँ पर सबसे पहले हम ले रहे हैं दो चम्मच सरसों का तेल और इसको हम गरम कर लेंगे और गरम करके हमें इसे थोड़ा ठंडा कर लेना है, यानी कि इसे हमें पहले गरम करना है और उसके बाद हमें इसे ठंडा कर लेना है। तो देखिए ये अच्छे से गर्म हो गया। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। उसे ठंडा होने रख दिया और अब हम लेंगे ये नारियल का तेल। नारियल का तेल लेंगे हम एक चम्मच। नारियल का तेल फटी एड़ियों में बहुत ही कारगर औषधि की तरह काम करता है। अगर एड़ियों से खून भी आ रहा है ये तब भी नारियल का तेल लगाने से हमें बहुत फ़ायदा हो जाता है। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच सरसों का तेल गरम करके लिया है और साथ में मिलाया है एक चम्मच नारियल का तेल। अब हम ले लेंगे ये पेट्रोलियम जेली। मेरे पास ये ब्लू चिप की पेट्रोलियम जेली है। आपके पास जो भी पेट्रोलियम जेली हो यानी कि वैसलीन हो तो आप उसका इस्तेमाल भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो दो चम्मच हमने डाला था सरसों का तेल और उतना ही हम इसमें पेट्रोलियम जेली डालेंगे और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने तीन चीज़ें डाल ली हैं, सरसों का तेल, नारियल का तेल और पेट्रोलियम जेली। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन तीनों से तैयार ये जो नुस्खा है इसमें हम कुछ और भी मिलाएंगे। तो चलिए मैं आगे आपको बताती हूँ कि हम इसमें क्या मिलाते हैं।
तो अब हम आ गए हैं अपनी छत की बालकनी में और बालकनी से हमने ये ले लिया है, देखिए एलोवेरा। एलोवेरा को हम थोड़ा सा ये चाकू से काट के ले लेंगे। इस तरह से हमने एलोवेरा की डंडी ले ली है। और अब चलिए चलते हैं किचन में और एलोवेरा की हमने दो डंडियाँ ली हैं और दोनों को छील के उनका पल्प भी हमने इसमें मिक्स करना है। तो एलोवेरा का पल्प भी हमने निकाल के इनमें मिक्स कर लिया है। तो हमारा इसमें जो चौथा इंग्रेडिएंट गया है वो है एलोवेरा। फटी एड़ियों के लिए एलोवेरा काफ़ी कारगर तरीके से काम करता है। इसके जो इसका एंटीबैक्टीरियल गुण है, ये एड़ी को फटने से रोकता है और इसका जो विटामिन ई होता है वो एड़ी की हीलिंग करने में मदद करता है। तो अगर आपकी एड़ियाँ फटी हुई हैं तो उसमें ये भी ज़रूर मिलाएँ। चौथा इंग्रेडिएंट हम लेंगे कपूर। कपूर को हम चूर्ण बनाकर डालेंगे। तो चूर्ण बनाने के लिए हम इसे कूट लेंगे और कूट के इसका चूर्ण बना लेंगे। ये फटी एड़ियों की वजह से एड़ियों में होने वाले दर्द से राहत दिलाता है और इसके इस्तेमाल से हमारी एड़ियाँ ठीक हो जाती हैं। ये जो नुस्खा हमने तैयार किया है, इसे फटी एड़ियों में लगाने से आपको कुछ ही दिनों में फ़ायदा मिल जाएगा। बशर्ते ये है कि इसको डेली लगाना है और लगाना कैसे है, आगे मैं वो भी इसको बताऊंगी। सबसे पहले तो मैं इस नुस्खे को अच्छे से मिक्स करके और इसको हम तैयार कर लेंगे। तो देखिए, ये नुस्खा एक क्रीम की तरह बिल्कुल तैयार हो गया है और ये ऐसा लग रहा है कि जैसे हमारी जो क्रैक हील क्रीम होती है वैसा ही। तो अब हम ले लेंगे कोई क्रीम की डिब्बी ले लें या वैसलीन की डिब्बी ले लें, जिसके अंदर हम इसको स्टोर करके रख लेंगे। तो आप देखिए, इस तरह से मैंने इसको एक क्रीम की डिब्बी में ही स्टोर करके रख लिया है और इसको अब हम लगाएंगे। तो देखिए, इसे लगाने का क्या तरीका है वो मैं आगे आपको बताती हूँ। अब आप ध्यान से देखिए, इसको इस तरह से पूरे पैरों पे लगाना है। और लगाना कब है? इसे लगाना है रात को सोने से पहले। इस तरह से पूरे पैरों पे जहाँ भी आपको दरारें दिख रही हैं उस तरह से इन पे लगा लेना है और एड़ियों पे ख़ास तौर से इनको अच्छे से लगाकर और मसाज करनी है। पाँच मिनट की मसाज के बाद हम इसको मोजे पहन लेंगे कि जिससे हम जिस बिस्तर में लेटें या सोते हैं वो बिस्तर हमारा गंदा भी नहीं होगा। और ये नुस्खा एक हफ्ते में अपना असर दिखा देता है, तो आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करें और लाभ उठाएं। तो ये एड़ियाँ जब तक हमारी गुलाबी नहीं हो जाएंगी तब तक हम लगातार इसका इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद।